हेलो गाइस कैसे हैं आप उमीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे देखिए ये questions आपका if fz is analytic function है of z का prove that करना है आपको आपके पास del square upon del x square plus del square upon del y square mod और fz के mod का square is equal to 2 f-z mod का square तो friends यह आप question दिया गया है कह रहा है कि analytic function है आपके पास fz और आप उसे इस तरीके से proof करके दिखाई हैं तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं given fz जो हमें u plus iv4 हम लोग consider कर लेते हैं is an analytic function यह हमारे पास analytic function है अब देखिए friends जो question ने हम से थोड़ सा consider किया है वो क्या है कि वो कह रहा है rfz के mod rfz है rfz का मतलब क्यों होता friend rfz का मतलब होता है जो आपका fz है उसका real part वो हमारे पास क्या है u है ठीक है और फिर उसने उन्हों कहा है कि आप से कि आप जो है इसका दो बार derivatives करिए स्क्वार करने के बाद ठीक है यानि कि अगर मैं इस del u का square का एक बार derivative x से आद करता हूं तो मुझे result मिलेगा 2u del u upon del x ठीक है अगर मैं same condition अपनी y की ने apply करूं तो अगर मैं del u upon del y apply करता हूं u square पे तो आपको बन जाएगा 2u del u upon del y ठीक है अब देखिए एक question ने जो मांगा है वो कह रहा है कि double derivative निका लिए del u upon del x का तो आपने का ठीक है मैं इसका square कर लेता हूं और इससे apply करता हूं फिर ठीक है यहां से शुरू करते है question को del upon del x और del upon del x को दो बार लिख दिया मैंने एक बार u square के साथ तो यहां से हो जाएगा del upon del x और इसका result आएदा है आपने भी देखी लिया 2u del u upon del x इस तरीके से आप लोग इसका एक बार रो कर दीजिए 2 बाहर आ जाएगा u को करेंगे आप तो del u upon del x हो जाएगा यह term आपका जो यह term है यह ऐसी रहेगा प्लस अब आप यू को छोड़ दीजिए इसका second time कर दीजिए ठीक है तो आपको जो result मिला वो मिला del u upon del x का whole square मिला और plus u del u upon del x इसक्वायर तो इस तरीके से आपने क्या काम करा यह result आपने find कर लिया similarly condition friends हम लोग same to same हमें y भी चाहिए ना तो आप लोग इस तरीके से कर लेते हैं इसको चलो ऐसे करते हैं solve भी कर लेते हैं completely तो इसको ऐसे लिखे लेंगे del upon del y और del upon del y u square अब देखी क्या करना है इसमें इसका इक बार कर दीजिए यह आपने डिफेंशिट कर दिया आपको जड़ आगे इतना अब देखी टू तो आप आउट कर लीजिए यह दो function हो गए यह जिस तरीके यहां पर यह दो जगा ब्रेक हुआ है एसी यहां पर भी होना है मैंने यू को कर दिये पहले del u upon del y और del u upon del y जो second वाला टरम था छोड़ दिया पिलस अब मैं यू को छोड़ दूँगा इस टरम का करूँगा तो यह टरम का तो second derivative इस तरीके से बन जाएगा अब हम क्या करते हैं टिकिंग कर लेते हैं left hand side तो friend left hand side जो मैं दे रही है वो इस तरीके से है कि आप से कहा गया है कि second derivatives आपको निकालना है और इस तरीके से है कि rfz है उसके mode का square है ठीक है तो आप लोग शुरू हो जाएए अपने left hand side को लेकर तो यहां से तो आप इसके result लिख सकते हैं यह result कितना है आपका यह you है you का square हो जाएगा आप इस अंदर enter करा दीजिए जैसे ही friends आप लोग इस अंदर enter कराएंगे तो आपको एक result मिलने वाला है जो आपने पहले ही निकाल कर रख रखा है देखिए यह result आपको मिला यह आपने पहले ही निकाल कर रख लिया है यह result आपको मिला यह आपने निकाल कर रख लिया है तो इस तरीके से आपके पार result पहले से आ चुका है तो आप इसे लिख सकते हैं this plus this यानके two bracket del u upon del x का whole square plus u del u upon del x square plus इसकी निकाला था यह भी आप रख दीजिए two bracket del u upon del y का whole square plus u second derivative हो जाएगा आपका इस तरीके से देखिए आपने two तो को लिले समय से common ठीक और square वाले कर लिए one side एक तरफ दोनों एक साथ आजाएंगे यह रिजल्ट आया एक और यह रिजल्ट आपको पास पास आ गए और जो यह ट्रम से second वाले यह जो ट्रम से second वाले रह गए आपके यह दोनों के दोनों आप एक साथ दिख लीजिए तो आपने u पाउड करा इसमें और यह बना आपका del u upon del x square और del u upon del y square ठीक है देखिए फिरेंट्स तो लोग इसको दिहान देखिए यह कुछ है हम लोगों ने पढ़ा था lap last equation यह दोगा जिसे हम लोग delta लिखते थे delta square u यह इनिका इसका मतलब होता था कि u का 2 bar x के साथ और 2 bar ही हमारे क्या होने चाहिए था इसका y के साथ ठीक है अब देखिए क्योंकि u जो है एक पार्ट्स है रियल पार्ट है अनलेटिक फंक्शन का तो फ्रेंट्स अनलेटिक फंक्शन का जो पार्ट्स होते हैं u और v वो अपने आप में आप हर्मोनिक होते हैं हर्मोनिक होने कहते हैं जो लैप लास्ट्स कुशिंग में सचिस्वाई करते हैं यानि कि उनके निए डिजल्ट क्या होता है इकवल दीजरो तो लिख सकते हैं u जो है ना इस हार्मोनिक Harmonic function है इसलिए इसके second derivative होगा जो आपको show हो रहा है इस result must be zero ये result आपको क्यों हो जागा जिरो इसका मतलब ये हुआ जो हमें result मिला वो मिला है सिर्फ 2 एक जीब साथ को way डेल एक्स का स्क्वायर देल यू आप उन्हें देल य का स्क्वायर ईए अब हम क्या करते है राइट इंड्सवाइट जो है questions की वह लेके चलते हैं friends तो राइट हैंड साइट इसके राइट हैंड साइट को देखते हैं तो right hand side जब हमने देखा तो हम मिला हमाँ पर fz है हमारे पास और उसका dash हो रहा है friends fz का dash होने का मतलब है कि आप उसका partial differential कर दीजिए with respect to x यानि कि fz का partial differential आप कर रहे है del upon del x u plus के iv तो result आपका हो जाएगा friend del u upon del x plus के i del v upon del x इस तरह के साफ ने इसको break कर लिया है अब जो right hand side है उसको match करने कोईश करी हमने है तो right hand side को हम लोग ऐसे करते हैं consider ही कर लेते हैं बलगे चलो हमने right hand लेके चले वह है two mode में fz का square two mode fz का मतलब friends इस तरीके से आपने इसको result लिख दिया है देखिए अब यहां पर real और imaginary part आपको साफ साफ दिखाए दे रहे हैं तो हम लोग क्या करते हैं जो real imaginary part है और mode हमारे पास होता है तो हम लोग क्या करते हैं real part का square कर लेते हैं प्लस imaginary part का square कर लेते हैं ना इस तरीके से हम लोग से solve कर लेते हैं तो अब जो result आप लेके चले थे left hand और right hand वाला वह मैच कर लिजिए देखिए राइट जो आपका left hand side थी वह आपका आया था two del u open del x का square plus del u open del y का whole square और यहां पर same match कर गया इसे equation first बोल दीजिए यह equation second बोल दीजिए और लिग दीजिए equation first and second से कि जो result था आपका del u upon del x का square plus del square upon del y का square और real part of fz का mod का square is equal to twice of fz के mod का square यह आपका होगे friends प्रूब्स प्रूब है